प्यारे बच्चों, आज हम रसखान के सेवैये पाठ पढ़ेंगे। पहले सेवैये में रसखान जी ने इन चारों पंक्तियों में अपने जीवन के बारे में बताते हुए कहा है कि यदि मुझे भगवान ने या ईश्वर ने अगले जन्म में दोबारा से जन्म देने का मौका मिले, मुझे मिले तो मैं किस रूप में जन्म लूँगा, ये इस सवैये में बताया है। मानुस हो तो वही रसखानी, बसो ब्रज गोकुल गाँव के ग्वारन। मानुस होता है मनुष्य, हो तो हो तो मतलब हो, वही रसखानी रसखानी रसखान, बसो बसो मतलब बसना, ब्रज गोकुल, ब्रज और गोकुल के गाँव, ये गाँव के नाम हैं जहाँ श्री कृष्ण से संबंधित, उनके जीवन से संबंधित है। गवारन गवाले, रसखान जी कहते हैं कि यदि मनुष्य के रूप में मुझे जन्म मिलता है तो मैं ब्रज और गोकुल के गाँव के ग्वालों के बीच में बसना चाहता हूँ, रहना चाहता हूँ। कहने का क्या तात्पर्य है कि ब्रज के प्रति उनका प्रेम है रसखान जी का, इसलिए वो रसखान जी कहते हैं कि यदि मुझे अगले जन्म में मनुष्य रूप में ही दोबारा जन्म मिलता है तो मैं चाहता हूँ कि मेरा जन्म ब्रज गोकुल गांव के ग्वालों के बीच में ही मैं रहूँ या बसूँ। जो पशु हो तो कहा बस मेरो, चरे चर चरो नित नंद की धेनु मजारन। अगर रसखान जी कहते हैं जो पशु, पशु मतलब पशु पक्षी, जो पशु होते हैं, हो तो यदि मेरा जन्म पशु के रूप में हो तो मेरा मन करता है, मेरा बस चले तो मैं नंद बाबा की जो धेनु होता है यहाँ गाय, नंद बाबा की जो गाय थी उनके बीच में नित्य चरूं या उनके बीच में ही रहूं। कहने का क्या तात्पर्य है कि रसखान जी कहते हैं यदि मुझे मनुष्य के रूप में जन्म मिले तो मैं गोकुल ब्रज के ग्वालों के बीच में बसना चाहता हूँ, रहना चाहता हूँ। और यदि मुझे पशु के रूप में दोबारा जन्म लेने का अवसर मिले तो मैं नंद बाबा के जो गाय थी उनके बीच में रहकर ही अपना जीवन व्यतीत करना चाहता हूँ। पाहन हो तो वही गिरी को जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारण। पाहन होता है पत्थर, यदि मुझे पत्थर के रूप में जन्म मिले तो गिरी, गिरी होता है पहाड़, और हरि छत्र होता है, हरि मतलब यहाँ श्री कृष्ण से संबंधित है, हरि ने छत्र होता है छाता, यानी श्री कृष्ण ने जो धारण किया था छत्र या छाता। पुरंदर होता है इंद्र का पर्यायवाची, और धारण मतलब धारण करना, पहनना।
तो रसखान जी कहते हैं कि यदि मुझे पत्थर के रूप में जन्म मिलता है तो मैं उसी पर्वत का पत्थर बनना चाहता हूँ जिसे श्री कृष्ण ने इंद्र के प्रकोप से ब्रजवासियों को बचाने के लिए अब धारण किया था, अपनी उंगली पर धारण किया था। आप सब लोगों को पता है कि जब इंद्र, एक बार इंद्र बहुत ज़्यादा क्रोधित हो गए थे और बहुत वर्षा की थी, तो ब्रजवासियों को बचाने के लिए श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को अपनी उंगली पर धारण किया था और वहाँ उनकी रक्षा की थी। तो यहाँ वही बात रसखान जी कहते हैं कि यदि मेरा जन्म हो, पत्थर के रूप में जन्म हो, तो मैं उसी पर्वत का, उसी गिरिराज पर्वत का, गोवर्धन पर्वत का पत्थर बनना चाहता हूँ जिसे श्री कृष्ण ने धारण किया था। किसके प्रकोप से? इंद्र के प्रकोप से बचने के लिए। जो खग हो तो बसेरो करो, मिली कालंदी कुल कदम की डारन। खग होता है पक्षी, खग का पर्यायवाची है किसका? पक्षी का। और यदि मुझे पक्षी के रूप में जन्म मिलता है तो मैं चाहता हूँ कि कालंदी, यहाँ यमुना नदी का कालंदी कहते हैं, इसका पर्यायवाची है कुल। कुल मतलब किनारे, कदम की डार, कदम का पेड़ होता है, डारन होता है डाली। तो रसखान जी कहते हैं यदि मुझे पक्षी के रूप में जन्म मिलता है तो मैं चाहता हूँ कि मैं यमुना के किनारे कदम के पेड़ की डाल पर ही मेरा बसेरा हो। अर्थात जो कदम की डाल पर जो पक्षी बैठते हैं उन्हीं पक्षियों के बीच में मैं रहना चाहता हूँ। समझ में आ गई बच्चों? इन चारों लाइनों में, चारों पंक्तियों में यदि मनुष्य रूप में जन्म लेता है तो रसखान जी चाहते हैं कि वो ब्रज गोकुल के ग्वालों के बीच में ही रहें, और यदि वे पशु के रूप में जन्म लेते हैं तो उनका मन चाहता है कि वे नंद बाबा की गाँव गायों के बीच में ही रहें। यदि वे पत्थर के रूप में जन्म लेते हैं तो वे उसी पर्वत के पत्थर बनना चाहते हैं, उसी पहाड़ का पत्थर बनना चाहते हैं जिसे श्री कृष्ण ने इंद्र के प्रकोप से बचाने के लिए अपनी उंगली पर धारण किया था। और यदि वे पक्षी बनना चाहते हैं तो रसखान जी कहते हैं कि मेरा बसेरा यमुना के किनारे कदम के पेड़ की उसी डाल पर हो जहाँ श्री कृष्ण बैठकर, जिसके नीचे बैठकर बांसुरी बजाया करते थे। समझ में आ गई बेटा? आगे का फिर हम अगली वीडियो में करेंगे।